ऊर्जा के विविध रूप। ऊर्जा के विभिन्न रूपों में सबसे आम विद्युत ऊर्जा है, क्योंकि यह आसानी से किसी भी अन्य रूप में बदली जा सकती है और हमारी रोज़मर्रा के जीवन की अनेक परिस्थितियों में काम आती है। ईंधन से निर्मित ऊर्जा, फिर वो गैसोलाइन हो या फिर अन्न हो, वो एक प्रकार की रासायनिक ऊर्जा होती है, जो अन्य प्रणालियों में ऑक्सीडेशन जैसी प्रक्रियाओं के ज़रिए स्थानांतरित की जाती है। रासायनिक ईंधन से भी विद्युत ऊर्जा का निर्माण संभव है, जैसे बैटरियाँ। बैटरियाँ प्रकाश का निर्माण करती हैं, जो ऊर्जा का एक शुद्ध रूप है। पृथ्वी पर जाने वाले अधिकतर ऊर्जा के स्रोतों में वास्तव में संग्रहित ऊर्जा होती है। वह ऊर्जा जो हमें सूर्य द्वारा प्राप्त होती है। कभी-कभी इसी ऊर्जा को हम दीप्तिमान ऊर्जा कहते हैं या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक विकिरण, जिसमें आँखों को दिखने वाला प्रकाश, इंफ्रारेड लाइट और अल्ट्रावायलेट विकिरणों का समावेश होता है। जिस प्रक्रिया द्वारा मापन योग्य घनता को ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है, उससे हमें परमाणु ऊर्जा प्राप्त होती है। परमाणु ऊर्जा को सूर्य प्रकाश में परिवर्तित किया जाता है। बिजली संयंत्रों के द्वारा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। इसी ऊर्जा द्वारा उस उष्णता का निर्माण होता है जिसके कारण विविध शस्त्रों में धमाके की शक्ति निर्माण की जाती है। यह आंतरिक यांत्रिक ऊर्जा जो अनियमित गति के कारण निर्माण होती है, उसे थर्मल ऊर्जा कहा जाता है, क्योंकि इसका संबंध वस्तु के तापमान के साथ होता है। ये और ऐसे अन्य प्रकार के ऊर्जा के रूपों को एक दूसरे रूपों में परिवर्तित करते हुए उनके द्वारा कार्य किया जा सकता है। अगर हमने पाँच केले खाए, तब हमें एक घंटा तैरने के लिए आवश्यक ऊर्जा का निर्माण हो सकता है। इसका कारण यह है कि हमारा शरीर एक अत्यंत जटिल प्रकार की मशीन है, जो एक प्रकार की ऊर्जा अन्न को दूसरे प्रकार की ऊर्जा हलचल में बदल सकता है। उच्च प्रति के ईंधन से मिलने वाली ऊर्जा के दम पर आपकी कार आपको एक निश्चित दूरी तक लेकर जा सकती है। सोचो, इन उदाहरणों द्वारा हमने क्या समझने की कोशिश की? हमने इनके द्वारा दो प्रकार के मशीनों के बारे में बात की। वे मशीनें थी मानव शरीर और मोटर, और ये दोनों मशीनें भौतिक शास्त्र के एक बहुत महत्वपूर्ण नियम का पालन करती है, और वो है ऊर्जा की अविनाशिता, अर्थात ऊर्जा को बनाए रखना। आसान सी भाषा में कहा जाए तो ऊर्जा का कोई निर्माण भी नहीं कर सकता और उसे कोई मिटा भी नहीं सकता है। वो एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित होती है। इस विश्व में और इतना ही नहीं, इस अंतरिक्ष में घटने वाली हर घटना इस मूलभूत नियम का पालन करती है। अगर हम औपचारिक तरीके से ये नियम लिखना चाहे तो वो कुछ इस प्रकार से होगा।
बंद प्रणाली या व्यवस्था में ऊर्जा की मात्रा निश्चित होती है। हम प्रणाली में ना ही नई किस्म की कोई ऊर्जा निर्माण कर सकते हैं और जो ऊर्जा वहाँ पर मौजूद है उसका विनाश कर सकते हैं। पर हम ऊर्जा का रूपांतरण एक ऊर्जा से दूसरी ऊर्जा में अथवा फिर किसी रूप में कर सकते हैं। बंद प्रणाली या व्यवस्था का अर्थ कुछ इस प्रकार होता है। मानो एक बहुत ज़ोर से बंद किया गया डिब्बा हो, थोड़ी सी भी ऊर्जा उसमें से बाहर नहीं जा सकती है या बाहर से अंदर नहीं आ सकती है। ऊर्जा अविनाशिता के नियम और या बंद डिब्बे का उदाहरण थोड़ा सा अमूर्त या जरा अटपटा सा भी लग सकता है, पर इस सिमुलेशन के ज़रिए इस बात को समझने में हमें आसानी होगी। इस सिमुलेशन में पानी गिरने से पहिया घूमना शुरू हो गया है। चूँकि विद्युत जनरेटर पहिया से जुड़ा हुआ है, यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो गई। इस ऊर्जा से अब हीटर शुरू हुआ, जिसे पानी उबालने की क्रिया आरंभ हुई। इस प्रकार से अब हमने विद्युत ऊर्जा को थर्मल ऊर्जा में परिवर्तित किया। स्मरण रहे कि रूपांतरण के प्रत्येक चरण में ऊर्जा का कुछ नुकसान हुआ है। अब अगर ऐसे हुआ कि उबलते पानी के कारण उत्पन्न भाप का उपयोग पहिए को घुमाने के लिए किया जाए, तो हम कह सकते हैं कि थर्मल ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित किया गया है। इस यांत्रिक ऊर्जा का उपयोग विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए किया जा सकता है, जिसका उपयोग पंखे को चलाने के लिए किया जा सकता है। इस प्रकार सौर ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण होता है। पर जब आकाश में बादल छा जाते हैं, तब सौर बैटरियों को ऊर्जा प्राप्त नहीं होती है। पर जब बादल छट जाते हैं, तब बल्ब को पर्याप्त मात्रा में ऊर्जा मिलती है। खाए हुए अन्न से निर्मित रासायनिक ऊर्जा जो साइकिल चलाने वाले खिलाड़ी के शरीर में संग्रहित होती है, साइकिल चलाते समय काम में आती है और जनित्र के माध्यम से ये ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में भी बदली जा सकती है, जो साइकिल में लगे बल्ब को जलाने के काम आ सकती है। ऊर्जा अविनाशिता का नियम ऊर्जा के वास्तविक संरक्षण से भिन्न है। ऊर्जा संरक्षण का अर्थ है विविध प्रकार के उपायों द्वारा ऊर्जा की बचत करना, जैसे अच्छे प्रकार के यातायात के साधनों का प्रयोग करना, सार्वजनिक यातायात के साधनों का प्रयोग करना। आमतौर से इससे हमारे पैसे बचते हैं और हमारी धरती भी सुरक्षित रहती है। परंतु इस ऊर्जा अविनाशिता के नियम का ऊर्जा की बचत से कोई लेना देना नहीं है। यह सिर्फ़ इतना बताती है कि ऊर्जा कहाँ से आई और कहाँ गई। चुनौती। एक आदमी एक बैग लेकर अपनी मोटरसाइकिल पर जा रहा है। उसका कुल वज़न अठानवे किलो है। अगर हम हवा का प्रतिरोध और रोलिंग प्रतिरोध की बात न करें तो क्या आप बता सकते हैं कि उस आदमी को सीधे सपाट रास्ते पर विश्राम की स्थिति से एक मीटर प्रति सेकंड का त्वरण प्राप्त करने के लिए कितनी ऊर्जा की आवश्यकता होगी?
सारांश, हमने आज कार्य के स्वरूप को देखा और ये भी समझने की कोशिश की कि वो ऊर्जा के साथ किस प्रकार से संबंधित है। हमने ऊर्जा के विभिन्न रूपों के बारे में चर्चा की और ऊर्जा अविनाशिता के बारे में भी बात की।